हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। Welcome back to my channel Real Canadian Life. दोस्तों, क्या आप कनाडा पीआर पर आना चाहते हैं और आप एक्सप्रेस एंट्री पूल में अपना नंबर लगने का वेट कर रहे हैं? बार बार आप ये अपडेट चेक करते रहते हैं कि कनाडा एक्सप्रेस एंट्री पूल कब चालू होगा, क्योंकि ऑलमोस्ट डेढ़ साल से एक्सप्रेस एंट्री पूल का कोई ड्रॉ हुआ ही नहीं है। तो अभी रिसेंटली जो एक ड्रॉ हुआ है तो उसका कट ऑफ क्या है और उसके साथ साथ आप अपने चांसेस किस तरह से बढ़ा सकते हैं कि एक्सप्रेस एंट्री पूल में से आपको भी I T A यानी कि invitation to apply for P R मिल जाए और आपको भी पी आर मिलने के बाद आप कनाडा आ सके। तो दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको सिक्स्थ July twenty twenty two का जो सी आर एस पूल का ड्रॉ हुआ है उसका पूरा एनालिसिस करके बताऊंगा और साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि आप अपने चांसेस बढ़ाने के लिए क्या क्या स्ट्रेटेजीज फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अनिकेत और आप देख रहे हैं मेरा चैनल RealCanadianLife. दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे Instagram I D real Canadian life और Facebook page real Canadian life को भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो पे आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर साइड में जो स्क्रीनशॉट लगाया है उसमें ये मेंशन किया है कि जो सिक्स्थ July twenty twenty two का जो लेटेस्ट सी आर एस पूल का ड्रॉ हुआ था उसमें पंद्रह सौ कैंडिडेट को I T A issue किया गया है और जो लास्ट कट ऑफ था वो था पाँच सौ सत्तावन सी आर एस। तो जैसे कि आपको पता है कि ऑलमोस्ट डेढ़ साल से ये जो ड्रॉ था वो बंद था, क्योंकि I R C C के पास ऑलरेडी दो मिलियन के आसपास जो फाइल्स थी पी आर उसके लिए, तो वो बैकलॉग पर थी, क्योंकि वो लोग पहली जो एप्लीकेशंस आई थी उनके ऊपर काम करना चाहते थे। डेढ़ साल तक ये बैकलॉग क्लियर करने के लिए सी आर एस पूल का जो रेगुलरली जो ड्रॉ करते हैं उसको होल्ड पे रखा था। जो लास्ट सी आर एस का ड्रॉ हुआ था वो हुआ था दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में और उसके बाद जो पूरा इक्कीस और बाईस हाफ गया उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स को इनवाइट तो किया गया, लेकिन वो जो कैंडिडेट्स थे वो ज़्यादातर सी ई सी यानी कि कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास वाले थे या फिर पी एन पी नॉमिनेशन वाले थे, तो उन्हीं लोगों को इनवाइट किया गया है। और लास्ट ईयर कोविड की वजह से भी कैनेडियन गवर्नमेंट ने ये डिसाइड किया था कि जो लोग ऑलरेडी कनाडा में रह रहे हैं, ऑलरेडी ऑन टेम्पररी वीज़ा जो कि वर्क परमिट पर है या फिर कोई L M I A work permit पर भी लोग काम कर रहे थे और काफ़ी सारे स्टूडेंट्स थे जो वर्क परमिट पे थे, उन सभी लोगों को अलाउ कर दिया। और उसके बाद उन लोगों के पास जो अमाउंट थी, फाइल की जो अमाउंट थी वो काफ़ी ज़्यादा हो गई। उसकी वजह से उन लोगों ने होल्ड करके डेढ़ साल तक सिर्फ बैकलॉग को ही क्लियर किया। तो अब जो बात करते हैं कि उन लोगों के पास इतना ज़्यादा बैकलॉग नहीं है, तो फिर से एक्सप्रेस एंट्री पूल इन लोगों ने रिज्यूम कर दिया है। और साथ ही साथ जो एक्सप्रेस एंट्री की टाइमलाइन थी वो ऑलमोस्ट डेढ़ साल की थी, उसको भी वापस छः महीने कर रहे हैं। तो जो लोग एक्सप्रेस एंट्री पूल में अपना नंबर लगने के लिए वेट कर रहे थे तो उनके लिए ये काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि कम से कम एक्सप्रेस एंट्री में लोगों को इन्विटेशन देना तो स्टार्ट हुआ है, क्योंकि डेढ़ साल से तो वही नहीं हो रहा था। अब बात करते हैं नेक्स्ट अभी क्या होगा।
तो जो प्रेडिक्शन कर रहे हैं, काफ़ी सारे लोग ये जो प्रेडिक्शन कर रहे हैं, तो मैं भी ये प्रेडिक्ट कर रहा हूँ क्योंकि मैं एक्सप्रेस एंट्री को दो हज़ार पंद्रह से फॉलो कर रहा हूँ। उसका जो ट्रेंड था तो वो जो मैं एनालाइज कर रहा था, तो मैंने ये एक एक बात नोटिस करी कि दो हज़ार पंद्रह में जब एक्सप्रेस एंट्री पूल की शुरुआत हुई थी उस टाइम पर सी आर एस का जो कट ऑफ था वो मोर देन पाँच सौ जा रहा था। उस टाइम पर सी आर एस पूल के अंदर जो भी कैंडिडेट्स थे उनका जो सी आर एस स्कोर था वो भी काफ़ी ज़्यादा था, लेकिन इस बार इतना ज़्यादा सी आर एस स्कोर नहीं है। अभी लेटेस्ट सी आर एस पूल की क्या कंडीशन है ये अब हम बात करते हैं कि अभी जो C R S score range six zero one two लेकर ट्वेल्व हंड्रेड तक कैंडिडेट्स है उसका नंबर है सिक्स सिक्सटी नाइन, यानी कि जब भी नेक्स्ट ड्रॉ होगा तो इन लोगों का नंबर लग जाएगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं जो फाइव ज़ीरो वन से लेकर सिक्स हंड्रेड तक के जो कैंडिडेट्स हैं उनका जो नंबर है ये है eight thousand seven hundred and seventy three, यानी कि ऑलमोस्ट नाइन थाउजेंड कैंडिडेट्स हैं। अगर पंद्रह सौ लोगों को ही हर महीने इनवाइट किया जाए तब भी ये नंबर ख़त्म होने में ऑलमोस्ट छः ड्रॉ लग जाएंगे। यानी कि अगर बाई वीकली ये ड्रॉ होता है, जैसे कनाडा में हर दो वीक पे सैलरी आती है, उसी तरह से कनाडा में दो वीक पर सी आर एस ड्रॉ की रेगुलर अपडेट्स दी जाए तो ऑलमोस्ट तीन से चार महीने में पाँच सौ से नीचे ये कट ऑफ जा सकता है। और अब बात आती है चार सौ इक्यावन से लेकर पाँच सौ तक वाले कैंडिडेट्स, जो कि सबसे ज़्यादा है अट्ठावन हज़ार। और उसमें भी अगर हम थोड़ा डाउन में जाकर देखते हैं तो चार सौ इक्यानवे, चार सौ इक्यासी और चार सौ इकहत्तर वाले कैंडिडेट्स हैं, उनके जो चांसेस है वो काफ़ी ज़्यादा है। और इसमें हम बात करें कि चार सौ इकहत्तर से जो नीचे का कट ऑफ है तो ये कैंडिडेट का पूल साइज़ काफ़ी बड़ा है, तो इन लोगों को चांसेस लग सकता है अगर सी आर एस पूल में जो इनवाइट किया जाता है, जो पूल साइज़ है उसको बढ़ा दी जाए। जैसे अभी पंद्रह सौ कैंडिडेट्स को इनवाइट किया गया है, लेकिन कुछ टाइम पहले कैनेडियन गवर्नमेंट ने I R C C ने ट्वीट करके ये बताया था कि वो लोग जुलाई महीने से I R C C का जो रेगुलर सी आर एस ड्रॉ है उसको रेज्यूम करने वाले हैं, और साथ ही साथ जो भी कैंडिडेट की पूल साइज़ है, जो I T A देने का जो साइज़ है उसको ग्रेजुअली इंक्रीज करेंगे। तो अभी तो इन लोगों ने ट्राई एंड टेस्टेड किया है कि पंद्रह सौ कैंडिडेट को इनवाइट किया है, लेकिन फ्यूचर में इससे भी ज़्यादा करने वाले हैं। तो दोस्तों लास्ट जो सी आर एस ड्रॉ हुआ उसका एनालिसिस करते हैं तो हम देखते हैं कि कट ऑफ पाँच सौ सत्तावन तक गया था। तो आखिर कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं? तो पाँच सौ सत्तावन तक की जो बात करें हम, नॉर्मल कंडीशन में अगर बात करें लोगों को, अगर किसी के पास मास्टर्स या फिर पी एच डी की डिग्री है, उसको मोर देन सिक्स ईयर का वर्क एक्सपीरियंस है, साथ ही साथ आईएल्ट्स में मैक्सिमम बैंड्स अचीव करके लाते हैं, हम एज्यूम करते हैं कि एट बैंड्स तक वो लाते हैं। साथ ही साथ हम ये भी एज्यूम करते हैं कि उसके जो स्पाउस है उसको भी मास्टर्स या फिर पी एच डी की डिग्री है और उनके भी आईएल्ट्स में मैक्सिमम बैंड है, तब उनका सी आर एस स्कोर जो होगा वो अराउंड फोर एटी के आसपास आएगा।
तो चार सौ अस्सी तक लोग मैक्सिमम पहुंच सकते हैं। जो भी इंटरनेशनल ग्रेजुएट्स या फिर international foreign workers express entry pool के लिए अप्लाई करते हैं, इनका C R S max to max चार सौ अस्सी तक पहुंच सकता है। लेकिन जो लोगों का मोर देन पाँच सौ, पाँच सौ सत्तावन तक जो स्कोर आता है उनके पास क्या स्किल्स हो सकती है? तो एडिशनली हो सकता है कि उनके पास कोई ब्लड रिलेटिव का पॉइंट्स हो। अगर आपके भी कनाडा में कोई ब्लड रिलेटिव रहते हैं तो आपको भी उनके पॉइंट्स मिल सकते हैं। साथ ही साथ आपके पास कोई जॉब ऑफर लेटर है, आपने पुरानी कोई कैनेडियन डिग्री ले रखी है, या आपका कोई पुराना कैनेडियन वर्क एक्सपीरियंस का कनेक्शन है, तो ऐसा अगर कुछ है तो आपका जो सी आर एस स्कोर होगा वो मोर देन पाँच सौ पचास और छह सौ तक पहुंच सकता है। अब जो रेगुलर लोगों की बात करें कि उनका जो सी आर एस स्कोर है वो चार सौ साठ, चार सौ सत्तर या फिर चार सौ पचास के आसपास आता है, तो वो लोग क्या कर सकते हैं? तो देखिए, इसमें आप एज चेंज नहीं कर सकते, आप अपने आईएल्स का जो मैक्सिमम स्कोर है उसको भी चेंज नहीं कर सकते, आपकी जो मास्टर्स डिग्री है उसको भी आप चेंज नहीं कर पाएंगे। तो अब ऑप्शन बचता है कि आप एडिशनली फ्रेंच लैंग्वेज सीख सकते हैं। तो आपको फ्रेंच के जो कुछ पॉइंट्स आएंगे तो वो आपको सी आर एस के लिए हेल्पफुल होंगे, तो आप थोड़ा अपना C R S score boost up कर पाओगे। लेकिन फिर भी आपका C R S four fifty या फिर उससे भी नीचे आ रहा है तो फिर आपके लिए क्या ऑप्शन है? तो देखिए, अगर आप सी आर एस पूल को देखेंगे तो सी आर एस पूल में क्या होता है कि टोटल बारह सौ पॉइंट की ग्रिड होती है, उसमें छह सौ पॉइंट्स जो होते हैं वो आपको पी एन पी नॉमिनेशन के होते हैं और छह सौ आपके जो भी आपकी क्वालिफिकेशंस होते हैं उसके होते हैं। तो आपकी क्वालिफिकेशंस वगैरह के आपके जो पॉइंट्स आएंगे वो तो from the six hundred points ही आएंगे। तो एडिशनली अगर आप कोई प्रोविंस के लिए अप्लाई करते हैं, लाइक सास्केचुआन पी एन पी के लिए अप्लाई करते हैं, कहीं आपको अल्बर्टा पी एन पी से कोई ई ओ आई आ जाता है, आपको नोटिफिकेशन आता है कि आप अप्लाई कीजिए, या फिर आप A I P P provincial programme है उसमें भी अगर आप अप्लाई करते हैं और आपके पास जॉब ऑफर आ जाती है या फिर आपको वर्क परमिट के लिए परमिशन दी जाती है, तब आप एडिशनल पॉइंट्स अप्लाई कर सकते हो। और अगर आप सास्केचुआन या फिर कोई भी प्रोविंस से आपको नॉमिनेशन आ जाता है तो आपके जो पॉइंट्स होंगे वो सिक्स हंड्रेड ऐड हो जाएंगे। तो फिर भी अगर आपका C R S score around four hundred बन रहा है और आपको पी एन पी नॉमिनेशन मिल जाएगा तो आपके जो टोटल पॉइंट्स हैं वो वन थाउजेंड तक पहुंच पहुंच पाएंगे। बेस्ट अपॉर्चुनिटी यही है कि आपका सी आर एस स्कोर कम हो रहा है तो आप साइमल्टेनियसली पी एन पी प्रोग्राम्स के लिए अप्लाई कीजिए और साथ ही साथ आप अपनी फ्रेंच स्किल बढ़ा सकते हैं। ये दो ही ऑप्शन अवेलेबल है, जो कि ऐसा नहीं है कि मुझे सिर्फ मालूम नहीं है, ऐसा नहीं है, क्योंकि यही दो ऑप्शंस अवेलेबल है। अगर आप कोई एडिशनल जॉब ढूंढ पाते हैं, अगर आपको जॉब्स के फिफ्टी या फिर टू हंड्रेड पॉइंट्स मिल पाते हैं तो वो भी काफ़ी अच्छी बात है। तो ये बात हो गई कि जो आप अपना चांसेस है वो कैसे बढ़ा सकते हैं। लेकिन कैनेडियन गवर्नमेंट है वो कुछ थोड़ा और भी इम्प्रूवमेंट लेकर आने वाली है। तो रिसेंटली अभी ये जो ट्रेंड चल रहा है एक्सप्रेस एंट्री सी आर एस का, वो इस तरह से काम करता है कि आपकी एन ओ सी कोई भी हो, एन ओ सी यानी कि नेशनल ऑक्यूपेशन क्लासिफिकेशन, उसको सिंपल लैंग्वेज में यही कहते हैं कि आपका जो भी जॉब रोल है, जो भी आप काम कर रहे हैं, उसको एक नंबर दिया गया है, उसको कैनेडियन लैंग्वेज में एन ओ सी बोलते हैं। तो अभी जो फिलहाल ट्रेंड है उसमें ऐसा है कि अगर आपके पास इनफ पॉइंट्स है, आपके पास कट ऑफ से ज़्यादा पॉइंट है, तो आपको इनविटेशन टू अप्लाई यानी कि I T A मिल जाएगा। उसके बाद आप कनाडा पी आर के लिए अप्लाई कर सकते हैं और आपको फिर पी आर मिलने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। लेकिन कैनेडियन गवर्नमेंट इस तरह से चेंज ला रही है कि वो ऐसा चाहती है कि उनके पास जो कैंडिडेट आए वो सिर्फ स्किल्ड के ऊपर काम करके आए हैं, यानी कि गवर्नमेंट खुद ऐसा चाहती है कि जो भी कैंडिडेट्स आए उनके पास कुछ स्पेशल स्किल्स हो। तो वो जो एन ओ सी अभी जो चल रही है उसको वो अपडेट करके नया भी एन ओ सी का वर्जन वो निकालने वाले हैं। तो इसमें ये जो एन ओ सी की बात है ये थोड़ी डबल साइडेड स्वॉर्ड जैसी है, क्योंकि उसमें ये होगा कि कैनेडियन गवर्नमेंट को जो लोगों की स्किल सेट पसंद आती है सिर्फ उन्हीं लोगों को इनवाइट किया जाएगा, चाहे उनका सी आर एस स्कोर ज़्यादा हो या फिर कम हो, तो उससे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। तो उसमें डिसएडवांटेज उन लोगों को होगा जिनका सी आर एस स्कोर ज़्यादा है लेकिन उनकी स्किल्ड की रिक्वायरमेंट कनाडा में कम है। तो गवर्नमेंट चाहे तो उनके सी आर एस ज़्यादा होने के बावजूद भी उनको इनवाइट नहीं करेगी। और कुछ ऐसी एन ओ सी आएगी जो गवर्नमेंट को ज़्यादा उसकी रिक्वायरमेंट होगी तो उनका सी आर एस कम होगा, फिर भी उनको वो इनवाइट कर सकती है। लेकिन क्या होगा, कैसे होगा, ये तो सिर्फ जब ड्रॉ होगा तभी हमें पता चलेगा और किस तरह से वो एन ओ सी को इम्प्लीमेंट करते हैं उसके बाद ही आइडिया आएगा। लेकिन फिर भी शॉर्टर फ्यूचर में ये एन ओ सी वाला चेंज तो आने ही वाला है, तो आपको वो सारा जो इम्पोर्टेंस है उसका वो दिख जाएगा। और दोस्तों, काफ़ी सारे लोग मुझसे वन टू वन बात करना चाहते हैं। अगर आप मुझसे पेड कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम, मेरे Instagram I D real Canadian life के ऊपर आप मुझे डी एम कर सकते हैं, तो मैं अपना टाइम निकाल कर आपको वन टू वन कंसल्टेशन भी दे सकूंगा। दोस्तों, ये वीडियो अच्छा लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। जो लोग कनाडा पी आर पर आना चाहते हैं उन तक ये वीडियो इन्फॉर्मेशन ज़रूर शेयर कीजिए, और अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। Thanks for watching the video.